नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं लेकर कार्यक्रम ज्योतिष जिज्ञासा। इस कार्यक्रम में मैं आपकी जन्म कुंडली से संबंधित उन प्रश्नों का जवाब देता हूं जो आपके मन में निरंतर जिज्ञासा उत्पन्न करते रहते हैं। तो चलिए बिना विलंब किए शांत करते हैं उन जिज्ञासाओं को जो निरंतर आपको परेशान कर रहे हैं। तो कार्यक्रम के प्रारंभ में पहली जिज्ञासा दीपक सिंह जी की है। इन्होंने पूछा है, मेरी सिंह लग्न की कुंडली है, पांचवें घर में सूर्य, शुक्र और बुध की युति है, दसवें घर में मंगल विराजमान है और छठवें घर में चंद्रमा, बारहवें भाव में देवगुरु। मेरी इस कुंडली में कौन-कौन से राजयोग हैं और इन राजयोगों से हमें क्या फायदा मिलेगा, कौन सा रत्न धारण करूं? दीपक सिंह जी, सिंह लग्न की कुंडली में लग्नपति का जाकर के पंचम भाव में बैठना, केंद्र त्रिकोण योग बना, बुध के साथ है बुधादित्य योग बना, शुक्र बुध युति योग बना। वहीं मंगल दसम भाव में जाकर के बैठे हैं, मंगल का दसम भाव में बैठना अत्यंत श्रेष्ठ माना गया है क्योंकि ये दिग्बली हो जाते हैं, दिग्बल योग हुआ। ये दिग्बल योग तो नहीं कहेंगे क्योंकि दिग्बली होने के लिए कम से कम दिग्बल योग होने के लिए दो से तीन ग्रह दिग्बली होने चाहिए, पर फिर भी दिग्बली मंगल है, बढ़िया है, उच्च के गुरु जाकर के बारहवें भाव में बैठे हैं, बहुत बढ़िया। गुरु और चंद्रमा का आमने सामने का संबंध गज केसरी योग, तो ये सारे योग मुझे दिखाई पड़ रहे हैं सामान्यतया। अब आपने पूछा है राजयोगों से क्या होता है? जी कुछ नहीं होता है। आपने पूछा है, प्रश्न है आपका कि इन राजयोगों से हमें क्या फायदा मिलेगा? जी कुछ नहीं। जी हां, सीधी सी बात है कि ये राजयोग आपकी भी कुंडली में हो सकते हैं और आप ही के डेट ऑफ बर्थ के दिन जन्मे एक ऐसे व्यक्ति की कुंडली में जो रिक्शा चला रहा है आज के डेट में। तो अगर मैं ये कहता हूं कि इन राजयोगों से ये होता है तो ये बात सीधी सी बात है, गलत हो जाएगी। तो फिर आप कहेंगे कि आप सदैव राजयोग बताया करते हैं और कहते हैं कि ये राजयोग है तो ऐसा होता है, तो आप ऐसा आज कैसे कह रहे हैं? क्योंकि एक व्यक्ति विशेष पूछ रहा है। राजयोग आपके जीवन काल में कुछ नहीं करते, उत्पन्न करते हैं मन में क्या? आकांक्षा, इच्छा, महत्वाकांक्षा, और फिर आप उन चीजों को पाने के लिए प्रयत्नशील होते हैं। और गज राजयोग कुछ अपने से नहीं देता, चाहे वो जितना भी बड़ा राजयोग हो, उसके साथ जो भी मैं फल बताता हूं जातक राजा के समतुल्य होगा। तो राजा के समतुल्य होना कहीं ना कहीं ये जातक बन जाए नहीं, जातक के मन में राजा अथवा राजा के समतुल्य बनने की आकांक्षा पैदा होगी और जातक उसके लिए प्रयत्न करेगा। तो ये जो बड़े-बड़े राजयोग हैं ये आकांक्षा और इच्छा उत्पन्न करेंगे और आप आलस्य रहित होकर के अगर प्रयत्न करते हैं तो निसंदेह ये राजयोग आपको राजा के समतुल्य जीवन प्रदान करेंगे। और आपने पूछा है कि कौन सा रत्न धारण करूं?
देखा जाए तो अगर आप रत्न धारण करना चाहते हैं तो लग्नेश का रत्न धारण कर लीजिए, सबसे बढ़िया होगा। मंगल भी दशमस्थ हैं, आप लग्नेश का रत्न धारण कर लीजिए, सबसे बढ़िया तो यही है, लग्नेश का रत्न आप पहन लीजिए। अगला प्रश्न है कालू औदिच्य जी का, इन्होंने पूछा है अगर धन और लाभ भाव पर किसी भी ग्रह की दृष्टि न हो और दोनों भाव के स्वामी नीच के हों तो क्या जीवन भर जातक गरीबी में रहेगा? देखिए, जब इन दोनों भावों पर किसी ग्रह की दृष्टि न हो तो यह बात तय हुआ कि ये दोनों भाव सुप्त हो गए। अब इन दोनों भाव के स्वामी भी नीच राशि में हो गए तो सीधी सी बात है वो कमजोर हुआ स्थिति। अगर उनका नीच भंग नहीं हो रहा तो निसंदेह धन के मामले में थोड़ी परेशानी तो अवश्य रहेगी। तो इन भावों के स्वामियों के बीज मंत्र का मंत्र का जप करना आपके लिए सर्वाधिक श्रेष्ठ होगा। इन भावों को जागृत करिए, इससे आपको फायदा अवश्य मिलेगा। हर्ष शुक्ला जी ने पूछा है, राहु की महादशा में शुक्र की अंतरदशा कैसी रहेगी यदि सिंह लग्न के द्वादश भाव में दोनों की युति हो? द्वादशेश चंद्र दशम भाव में लग्नेश सूर्य के साथ है, तो लग्नेश लग्नेश के साथ हो चंद्रमा का होना सीधी सी बात है, अमावस्या का ये चंद्रमा हो गया। सिंह लग्न की कुंडली में राहु की महादशा कोई बहुत शुभ फल प्रदायक नहीं हुई। अब शुक्र को बारहवें भाव में कारक माना जाता है, लेकिन दोनों एक ही राशि पर बैठे हैं, अतः थोड़ा सावधान रहिए और विशेषकर स्त्रियों का सम्मान करिए, अन्यथा गलत आदत गलत आचरण के चलते थोड़ी परेशानी में आप पड़ सकते हैं। बारहवें का कारक है राहु, ऐसे कोर्ट कचहरी का चक्कर लगवा देता है, फंसाए ना, सो अपने चरित्र को मजबूत बना करके रखिए। नूतन दुबे जी ने पूछा है, मकर लग्न की कुंडली राशि है मेष और भाग्य भाव में शनि और मंगल की युति है और उन पर surya ki drishti है, तो क्या भाग्य साथ देगा और इन दोनों की युति कैसी है? मंगल और शनि की भाग्य भाव में ठीक है कि नहीं? मकर लग्न की कुंडली और राशि में तो सीधी सी बात है, लग्नेश और सुखेश का यह संबंध हुआ है। यहां पर लग्न भाव और सुख भाव के मालिक जाकर के भाग्य भाव में बैठे हैं, बहुत बढ़िया। जहां व्यक्तित्व में वृद्धि होगी, भाग्य में वृद्धि होगी, सुखों में वृद्धि होगी, तो निसंदेह यह बहुत बढ़िया है। और आपने कहा भाग्य साथ देगा कि नहीं? भाग्य तो सबका साथ देता है। क्या कोई ऐसा है जो मुझे आकर के कहे कि मेरा भाग्य साथ नहीं देता? भाग्य के साथ देने का क्रम और तरीका अलग-अलग हो सकता है। आपका भाग्य आपके लेवल पर आपका साथ दे रहा होगा, किसी और का भाग्य उसके लेवल पर उसका साथ दे रहा होगा। सीधी सी बात है कि एक सामान्य व्यक्ति जो भिक्षाटन करके अपना जीवन यापन कर रहा है, उसका भाग्य भी उसी के लेवल पर साथ दे रहा है। क्या है उसका भाग्य? उसको आज खाने को मिल जाए। तो मैं हमेशा एक बात कहा करता हूं कि कुंडली में नौ ग्रह ही होते हैं और सबकी कुंडली में इतने ही ग्रह हैं।
भाग्य साथ देगा कि नहीं, इसमें एक बहुत बड़ी बात उत्पन्न होती है कि क्या आप भाग्य का साथ लेना चाहते हैं? यह प्रश्न खड़ा हो जाता है, यक्ष प्रश्न है कि क्या आप भाग्य का साथ लेना चाहते हैं? क्या आप भाग्य को चूस लेना चाहते हैं पूरी तरह से, जितना मेरा भाग्य है ले लूंगा? अगर हां तो निसंदेह भाग्य सबका साथ देता है। निर्भर करता है कि सामने वाला अपने भाग्य को यूज कितना करना चाहता है, इस्तेमाल कितना करना चाहता है। निसंदेह आपकी कुंडली में भाग्य की स्थिति अच्छी मुझे दिखाई पड़ रही है। भाग्य भाव पर सूर्य की दृष्टि का पड़ना, निसंदेह सूर्य पर SHAni KI DRISHTI जब पड़ रही है तो क्रेडिट जीवन काल में कम मिलेगा, यश कम मिलेगा, पराक्रम थोड़ा ज्यादा होगा, बट आप अपने यश के पीछे मत भागिए, पराक्रम के पीछे जाइए, सब कुछ मिलेगा। धीरज कुमार जी की जिज्ञासा है, किसी जन्म कुंडली में अगर गुरु और शुक्र दोनों अपनी अपनी राशि में बैठकर वक्री हो जाएं क्या होगा? बढ़िया होगा, परंतु परंतु दोनों थोड़ा सा अलग है, तर्क जरा समझ लीजिए। मेष लग्न की कुंडली हो, कर्क लग्न की कुंडली हो, सिंह लग्न की कुंडली हो, वृश्चिक लग्न की कुंडली हो, धनु और मीन लग्न की कुंडली हो और गुरु वक्री हो जाए तो बहुत अच्छा फल देंगे। वृषभ लग्न की कुंडली हो, मिथुन लग्न की कुंडली हो, कन्या लग्न की कुंडली हो, तुला लग्न की कुंडली हो, मकर और कुंभ लग्न की कुंडली हो, तो शुक्र का वक्रत्व बहुत अच्छा फल देगा। आप देख लीजिए किस लग्न की आप बात कर रहे हैं। खुशबू सिंह जी ने पूछा है, कन्या लग्न में ही शुक्र मृत अवस्था में और उन पर राहु की पांचवी दृष्टि है, क्या प्रभाव देंगे? क्या शुक्र का रत्न धारण कर सकते हैं? जी कन्या लग्न में आप धारण तो कर सकती हैं, मृत आपने कहा है, मृत हो जाने से तो कमजोर हुए, तो आप इनको बल दीजिए, बल देने से कहीं ना कहीं फायदा मिलेगा। नीच राशि में होना और मृत अवस्था में होना, बुध की स्थिति को सबसे पहले देखिए, बुध किस अवस्था में है, एक। दूसरा, शुक्र को बल देने के लिए शुक्र का मंत्र जपिए, वो ज्यादा फायदा करेगा। राहु की पांचवी दृष्टि, पहले तो शुक्र का कमजोर होना, राहु की पांचवी दृष्टि का ये दाम्पत्य जीवन को कमजोर करने की बात, ऐश्वर्य और सुखों में कमी लाने की बात, भोग में कमी लाने की बात को दर्शाता है। अतुल श्रीवास्तव जी ने पूछा है, कल मैंने एक व्यक्ति को अनामिका उंगली में सोने में पुखराज धारण करे हुए देखा, उससे पूछने पर पता चला कि वह पिछले 20 सालों से इसी उंगली में पुखराज को पहने हैं और यह भी ज्ञात हुआ कि उसे किसी प्रकार का कोई नुकसान नहीं हुआ बल्कि फायदा ही हुआ। ऐसा कैसे संभव है? ऐसा कैसे संभव नहीं है? आप बताइए, ऐसा संभव कैसे नहीं है? ज्योतिष के कुछ ग्रंथों में इस बात का तर्क है कि बुध का रत्न, शनि का रत्न, शुक्र का रत्न, राहु और केतु का रत्न, नोट करिए, बुध का रत्न, मैं किस उंगली पर हाथ रखे हूं, बीच वाली उंगली पर, शुक्र का रत्न, बुध का रत्न, शनि का रत्न, राहु का रत्न, केतु का रत्न केवल इसी उंगली में धारण किया जाए। चंद्रमा का रत्न, सूर्य का रत्न, मंगल का रत्न, गुरु का रत्न, सब इसी उंगली में धारण किया जाए। सामान्य तर्क है, तो इसमें कोई बहुत बड़ी संशय का विषय नहीं। अब क्या होता है कि कई बार हमारे पास उंगलियां पर्याप्त हैं, पांचों के पांचों हैं, और पांचों उंगलियों से संबंधित हम रत्न उन जगहों पर धारण कर सकते हैं, सो कर लेते हैं। तो किसी ने अगर धारण किया हुआ है, देखिए एक और अब यहां पर बात बता दूं, कई सारे लोग पन्ना यहां पहनते हैं और उनको फायदा भी हो रहा है। यह बड़े कमाल का विषय है। इस विषय पर अगर मैं तर्क दूंगा तो वो तर्क कई लोगों को समझ में आएगा और कई लोगों को कुतर्क लगेगा, इसीलिए मैं तर्क देने के मूड में यहां नहीं हूं। हां, यह विषय है बड़े कमाल का। मैं बहुत पहले, एक बार बहुत पहले कहा था कि मैं किसी के यहां, नाम लेने की जरूरत नहीं, मैं किसी के यहां, वो बंगाली थे और उनके यहां रह करके मैं ज्योतिष से संबंधित चीजें सीखा करता था। तो उनके यहां एक बात पता चली कि कोई भी आए उसे राहु अथवा केतु का रत्न धारण करा दो। पता करने से पता चला कुछ तो होगा, अच्छा नहीं तो बुरा ही सही। जब होगा तो उसे पता चलेगा कि कुछ तो हुआ है। एक आम धारणा देखिए कि आप मान लीजिए नेता हैं और आप कुर्ता पजामा पहनते हैं सफेद रंग का, तो ठीक है, आपके कुर्ते की चमक बहुत अच्छी है तो एक बार ध्यान आकृष्ट होगा। लेकिन अगर आप नेता हैं और पैंट शर्ट पहनने लगते हैं, कुछ तो अलग हुआ है ना, तो चाहे वो अच्छा हो या बुरा, कुछ तो अलग हुआ। अलग, कई बार ये अलग कुछ अलग प्रभाव दे देता है। अब सामने वाले पर अगर इसको आजमा करके देखा जाए तो हमारा मानव जीवन कुछ ऐसा ही तो है, एक पुश चाहिए होता है, क्लिक चाहिए होता है हम सभी को। वो क्लिक जरूरी नहीं है कि अच्छा ही हो, कई बार बुरा क्लिक भी हमारा काम बना जाता है, हमारा काम बना जाता है। उदाहरण, आप एक साइकिल पर बैठे हैं, साइकिल चला रहे हैं, जिस दिशा में आप बढ़ रहे हैं उसी दिशा से हवा आए तो आप बहुत मेहनत कर करके आगे बढ़ेंगे, बहुत मेहनत करेंगे और तब आगे बढ़ेंगे। लेकिन बैक से एक ऐसी तेज हवा आए जो सामान्यतया हवा नुकसान भी पहुंचा दे, वहीं आसपास फसल थे, फसलों को उड़ा दे, उखाड़ दे, लेकिन आपके साइकिल की रफ्तार थोड़ी बढ़ जाएगी। हो सकता है यह रफ्तार आपको भी ले जाकर के कहीं गड्ढे में डाल दे, पक्का है, यह पक्का है कि आपके साइकिल की रफ्तार इतनी तीव्र हो जाएगी कि आप उस तीव्रता को संभाल नहीं पाएंगे और आप गड्ढे में जाकर के गिर जाएंगे। लेकिन तत्क्षण तो आपने क्या फील किया कि इस हवा ने आपका सपोर्ट किया है, इस हवा ने आपके साइकिल की रफ्तार को तेज कर दी। उस समय आपको क्या पता चला कि हां जी उपाय तो काम किया है, मेरी रफ्तार बहुत तीव्र हो गई है। बस मंथन करिए।
अगला प्रश्न है अर्पित शुक्ला जी का, इन्होंने पूछा है, भाग्य रेखा तीन खंड में टूटकर शनि पर्वत तक गई हो तो उसका क्या फल होगा? देखिए, जहां जहां टूटा है जीवन के उसी, मैंने बताया था जब हथेली के बारे में बता रहा था, मैंने आयु का निर्धारण करना बताया था, तो आयु के निर्धारण वाले उस वीडियो को देखिए और किन किन जगहों पर वो टूटा है। जीवन के उस उस वर्ष में कष्ट आएगा, परेशानी आएगी, लेकिन वो अंत में अगर शनि पर्वत पर चला गया है तो इसका मतलब है कि जातक इन परेशानियों को पार करके सफलता हासिल करेगा। किशोर सिंह राणा जी ने पूछा है, मेष लग्न में सूर्य शनि हो तो सूर्य का कैसा फल होगा? जाहिर सी बात है, मेष लग्न है और वहां पर सूर्य मेष में ही बैठे हैं तो उच्च के सूर्य हैं, बहुत बढ़िया है। शनि वहीं पर नीच के हैं, परंतु सूर्य के साथ शनि होते हैं तो शनि का बल बढ़ जाता है, तो सीधी सी बात यह भी बहुत अच्छी स्थिति हुई। नितिन भारद्वाज जी ने पूछा है, अगर संतानेश पराक्रम भाव में बैठकर भाग्य भाव को देखे तो क्या इसी प्रकार का फल मिलेगा? जाहिर सी बात है, संतानेश जाकर के पराक्रम भाव में बैठे तो जातक की संतति पराक्रमी होगी। अनुज सिंह जी ने पूछा है, वृषभ लग्न में शुक्र यदि बैठे हों तो हीरा धारण कर सकते हैं? हां जी, बिल्कुल कर सकते हैं। रजत शंखधार जी ने पूछा है, वृषभ लग्न में दूसरे भाव में शुक्र और मंगल की युति क्या प्रभाव देगी? देखिए, आपने औरों से भी सुना होगा, ज्योतिष शास्त्र के एक ग्रंथ का मैं अध्ययन कर रहा था, वहां पर इस बात का तर्क दिया गया कि अगर कोई व्यक्ति जिसकी कुंडली में शुक्र और मंगल की युति हो, सुनते जाइए, ये मेरा नहीं, एक ग्रंथ का तर्क है कि ऐसा व्यक्ति अगर गंगा जली लेकर के भी कहे कि मेरा चरित्र कमजोर नहीं है, तो सिर्फ उसके ये कहने की बात है, निसंदेह ही उसका चरित्र कमजोर होगा। मैंने इस पर अपना तर्क देखा कई बार। हो सकता है जातक के अंदर खिंचाव होता हो, हो सकता है जातक कई बार बंधनों को ना मानता हो, हो सकता है जातक कई बार गलत निर्णय भी करता हो, लेकिन मुझे लगता है कि इस पर मैंने कई बार तर्क दिया था कि गुरु अगर बलवान हो कुंडली में तो कई बार वो जातक को चारित्रिक रूप से बचाने का काम करते हैं। ये चरित्र को कमजोर करता अवश्य है। प्रियांश जी ने पूछा है, वृषभ लग्न की कुंडली में लग्न में राहु मृत हैं, लग्नेश शुक्र अष्टम भाव में मृत हैं, शनि षष्ठम भाव में है, क्या आजीवन गोमेद धारण करना चाहिए? क्यों धारण करना चाहते हैं गोमेद? परंतु आप पहनना चाहें तो पहन सकते हैं, मना ही नहीं है, पर क्यों? कोई तर्क होना चाहिए। मुझे तो उससे अच्छा लगता है कि आप बढ़िया हो कि लग्नेश का मंत्र जपिए और लग्नेश को बल प्रदान करिए। दर्शना श्रीवास्तव जी ने पूछा है, आपने कहा कि एकादश भाव में राहु अच्छा फल देते हैं मकर मगर मीन लग्न की कुंडली में एकादश भाव में राहु हो परंतु साथ में शनि भी हो तो क्या यह अच्छा परिणाम देगा या श्रापित दोष होगा? जातक के पंचम भाव में बृहस्पति और केतु। नहीं देखिए, धन के मामले में तो चाहे जो हो जाए दोनों के दोनों धन देंगे। अब बारी आए संतान में कहीं दिक्कत हो जाए, विद्या अध्ययन में शिक्षा में अगर दिक्कत आ जाए तो बात अलग है। जातक के व्यक्तित्व में परेशानी आ जाए, हर काम विलंबित हो, यह बात अलग है, लेकिन धनागमन के लिए तो ठीक है। प्रदीप यादव जी ने पूछा है, मिथुन लग्न की कुंडली में शुक्र पांचवें भाव में और ग्यारहवें भाव में चंद्रमा, यह गजकेसरी योग बनेगा या नहीं? जी बिल्कुल बनेगा। अंबिका अम, अंबिका जी ने पूछा है, अकाल मृत्यु योग कैसे बनता है? देखिए, कई सारे मृत्यु के योग बताए गए हैं। मेरा एक अपना अलग तर्क इस पर होता है कि किसी की भी कुंडली में अकाल मृत्यु का योग नहीं होता। इस बात को मैं हमेशा से अपने तर्क में कहा करता हूं कि समझिए कि जब एक ही समय में एक एक सेकंड नापा अगर, क्योंकि एक समय में लाखों बच्चे जन्म ले रहे हैं, अब तर्क देकर के कोई कुछ सिद्ध करना चाहे बात अलग है कि उसके जाकर के और भाव में देखिए बात बहुत बदल जाएगी, नहीं नहीं कुछ नहीं, एक ही टाइम में बहुत सारे बच्चे पैदा पैदा लेते हैं। तो जन्म मरण ये सब कुछ अलग है, ज्योतिष से भी थोड़ी ऊपर की बातें हैं ये। तो यहां पर मैं एक बात आपको कहना चाहता हूं कि कुंडली में कई बार मारक योग बनता है और उस मारक योग में, मारक की महादशा इत्यादि में गोचर में मारकेश की स्थिति यानी अष्टम भाव से दो तीन चंद्रमा को मिलाकर के दो तीन चार ग्रह संबंध बना लें तो ये जातक को मृत्यु की तरफ ले जाते हैं। अब यहां भी तर्क निर्भर करता है कि जातक किस उम्र अथवा अवस्था का है। अगर उत्तरार्ध में है तो मृत्यु की संभावना बढ़ जाती है, बस इतनी ही बात है। तो अकाल मृत्यु योग नहीं बनता, पहले मारक की महादशा हो, मारकेश की महादशा हो, ऊपर से गोचर में तीन चार ग्रह अष्टम से संबंध बना लें, तब यह स्थिति बन जाती है। रेणु जी ने पूछा है, गुरु ग्रह लग्न में हो और उस पर किसी ग्रह की दृष्टि न हो और सप्तम भाव में न कोई ग्रह हो और न ही उस पर किसी ग्रह की दृष्टि हो तो कैसा फल होगा? देखिए, गुरु ग्रह की दृष्टि तो सप्तम पर हुई, आपने कहा कि कोई ग्रह न और उस पर किसी की दृष्टि नहीं, गुरु की दृष्टि है ना, तो गुरु की दृष्टि सप्तम पर होना बहुत बढ़िया बात है। गुरु पर किसी की दृष्टि नहीं है कोई बात नहीं, चलेगा, लेकिन गुरु की दृष्टि सप्तम पर है, बढ़िया है। हेमलता नागर जी ने पूछा है कि किसी के दाएं हाथ में दो मस्तिष्क रेखा हो तो क्या फल होगा? वो साफ दिखाई देती है। जाहिर सी बात है, कई बड़े बड़े दिग्गजों के हाथ में कहा जाता है कि कीरो के हाथ में, कीरो नाम सुना है आपने, कीरो के हाथ में दो मस्तिष्क रेखाएं थी। मैंने भी कुछ एकाध हाथों में देखा है, बहुत कम दिखाई पड़ता है, और ऐसे लोग सचमुच उच्च कोटि के विद्वान और बुद्धिमान होते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है।
दुर्गेश सिंह जी ने पूछा है, शनि के लग्न वाले जातक को कौन से देवता की आराधना करनी चाहिए? गणेश जी की और दुर्गा जी की। किस ग्रह की पूजा के लिए तिल का तेल, किस ग्रह के लिए सरसों का तेल और किस ग्रह की पूजा में घी का दिया? सभी ग्रहों की पूजा में घी का दिया जला सकते हैं। शनि राहु केतु की पूजा में तिल तेल, सरसों तेल नहीं, तिल तेल का प्रयोग होता है। पार्वती देव पार्वती देव जी ने पूछा है, अगर कुंडली के पहले भाव में मंगल हो, अब यहां पर मेरी समझ में नहीं आ रहा है पार्वती देव या देवी जो भी हो, आपने पूछा है कि अगर कुंडली के पहले भाव में मंगल हो तो वह कुंडली मांगली हो, मंगली होती है। अगर किसी लड़की की कुंडली में मंग, कुंडली मंगली हो और पहले भाव में मंगल हो तो क्या बिना मंगली लड़के से शादी हो सकती है? हाँ जी बिल्कुल हो सकती है। अगर आप दोनों की कुंडली अट्ठाईस, सत्ताईस, अट्ठाईस गुण के आसपास मिलता हो तो मंगल की शांति लड़के की करा करके की जा सकती है। हालांकि देखा जाए तो लड़की का स्वभाव थोड़ा उग्र होगा, लेकिन फिर भी दाम्पत्य जीवन चूंकि कुंडली में बहुत कुछ मिल गया, जैसे ग्रह मैत्री मिल गई है, जैसे वर्ण इत्यादि मिला लिया गया है, गुरु का संबंध, लग्न का संबंध, अगर सब कुछ ठीक है तो विचार किया जा सकता है। ज्योति अरोरा जी ने पूछा है, कर्क लग्न में नवम भाव में सूर्य बुध और एकादश भाव में चंद्र मंगल और शनि है, क्या मेरी पत्रिका में धन योग है? हाँ जी बिल्कुल है। कर्क लग्न में नवम भाव में आपका कहना है कि सूर्य बुध, तो सीधी सी बात है कि सूर्य धन भाव के स्वामी होकर के जाकर के नवम भाव में बैठे तो महाधन योग के समान ही योग बना, और एकादश भाव में जाकर के लग्नपति बैठे हैं, बहुत बढ़िया, तो धन योग तो है ही। मनीलाल स्वान स्वैन साविन, जो भी नाम हो आपका, मनीलाल, आपने पूछा है कि पंचम में चंद्रमा और ग्यारह में शुक्र होंगे तो आकस्मिक धन प्राप्ति का योग बनता है, क्या यह भी हो सकता है कि पंचम में शुक्र और ग्यारह में चंद्रमा उसी के समान, शत प्रतिशत नहीं, समान यह भी योग बनेगा? संगीता तिवारी जी ने पूछा है, मैंने पढ़ा है चतुर्थ भाव माता का भूमि भवन वाहन सुख का होता है और दसवां भाव समाज का प्रशासन का होता है, तब चतुर्थ भाव जनता का कैसे हुआ? बड़ी सामान्य सी बात है, कुंडली का बारहवां भाव कोर्ट कचहरी का होता है तो छठवें भाव से भी कोर्ट कचहरी का विचार होता है। कुंडली के नवम भाव से भाग्य का विचार होता है तो आपके पराक्रम से भी भाग्य का विचार किया जाएगा। वहीं आपकी कुंडली के लग्न से आपके व्यक्तित्व का विचार किया जाता है तो सप्तम से भी आपके व्यक्तित्व का विचार किया जाता है। वैसे ही कुंडली के दसम भाव से जनता का विचार किया जाता है तो जनता के भाव सामने वाले भाव से भी उससे संबंधित चीजों का विचार होता है। पवन शिवहरे जिन्हें पूछा है, मिथुन लग्न में चंद्रमा और शुक्र कर्क में है, शनि पंचम में और बृहस्पति छठवें भाव में हो, मंगल बारहवें भाव में हो, धन की स्थिति क्या होगी? मिथुन लग्न में चंद्रमा और शुक्र कर्क में, यानी कि मिथुन कर्क धन भाव में, शनि पंचम में और बृहस्पति छठवें भाव में हो, मंगल बारहवें भाव में हो। सीधी सी बात है, आय का मालिक व्यय में चला गया, यानी मंगल आय हुए व्यय में चले गए, धन का मालिक चंद्रमा कर्क राशि का धन भाव में बैठे हैं, दोनों पर देवगुरु बृहस्पति, क्योंकि षष्ठम में देवगुरु बृहस्पति बैठे हैं तो बारहवें पर और धन पर दोनों पर उनकी दृष्टि होगी, प्लस पॉइंट। परंतु धन भाव पर SHANI KI DRISHTI और आय पर SHANI KI DRISHTI पड़ रही है, सो आय में कमी, अतः धन संचयन में दिक्कत होगी।
प्रदीप काटे जी ने पूछा है, षष्ठम भाव में चंद्रमा के साथ स्थित राहु के क्या फल होंगे? ये ग्रहण योग है, परंतु अगर कर्क राशि है षष्ठम भाव में और चंद्रमा स्वगृही होकर के राहु के साथ बैठे हैं तो ऐसा जातक शत्रुहंता होगा। राहु के होने से किसी भी लग्न में शत्रुहंता तो होगा, लेकिन षष्ठम में होने के चलते जातक की सेहत पर भी असर पड़ेगा, कफजन्य रोगों की शिकायतें हो सकती हैं, जातक का मन अशांत रहेगा। अपू कुमार जी ने पूछा है, धनुलग्न में गुरु अष्टम भाव कर्क राशि में हो और साथ में केतु भी हो उच्च के होकर, तो अच्छा परिणाम क्यों नहीं देते? ऐसा नहीं है कि अच्छा परिणाम नहीं देते, गुरु की दृष्टि द्वितीय भाव पर पड़े तो ये बहुत अच्छा है। धन संचयन के दृष्टिकोण से जातक धन संचय करता है, बल्कि आकस्मिक धन भी प्राप्त करता है। आप मंदिर में जाकर के दर्शन किया करिए देवताओं का, किसी भी मंदिर में जाकर के भगवान का दर्शन करिए, गुरु आपके अच्छे फल देने लगेंगे। देव गुरु और ब्राह्मण की आराधना करिए, उनकी कृपा लीजिए, उनको आशीर्-, उनका आशीर्वाद लीजिए, ठीक हो जाएगा। तो प्रिय दर्शकों, इतने ही प्रश्न लेकर के मैं आप सबके सम्मुख उपस्थित हुआ था। अब यहां पर रुक करके मैं आपसे एक बात कहना चाहता हूं। कई सारे दर्शकों के प्रश्न थे जो कि लिया गया था पिछले दो बार से, कार्यक्रम वैसे भी छूट रहा था, तो बहुत सारे प्रश्न इकट्ठा हो गए, जो प्रश्न आज छूटे अगले बार भी जाएगा भी। लेकिन मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं, कई दर्शकों के जरा प्रश्न सुनिए जिनको हटाना मेरी मजबूरी हो जाती है कि मेरी कुंडली में सूर्य यहां पर बैठे हैं, चंद्रमा यहां पर बैठे हैं, मंगल राहु केतु यहां यहां बैठे हैं, इसका क्या मतलब होता है? क्या प्रश्न हुआ ये? मेरी कुंडली में ये ग्रह यहां पर है, इसका अर्थ बताइए। क्या अर्थ बताऊं? तो आप जब तक प्रश्न नहीं पूछेंगे, ये कार्यक्रम जिज्ञासाओं की शांति का है, तो जिज्ञासा हो तो मैं उसकी शांति करूं। अब मेरी कुंडली में यह स्थिति है, इसका क्या मतलब हुआ? अब मैं क्या बताऊं क्या मतलब हुआ, तो आप जानिए क्या मतलब हुआ आपकी कुंडली का। तो आप प्रश्न पूछेंगे तो मैं उसका जवाब दूंगा। अब आप ग्रह को कह दीजिए कि इसका मतलब बताइए, अब इसका मतलब क्या बताऊं? तो ऐसे लोगों के प्रश्न छोड़ दिए गए होंगे और आशा करता हूं अब आप ये शिकायत करेंगे मेरा प्रश्न नहीं लिया गया। अगर नहीं लिया गया है तो इसका मतलब कहीं ना कहीं कमी रही है आपके प्रश्न में। अगर प्रश्न नहीं लिया गया तो कुछ कमी थी, उसको देखिए, दुरुस्त करिए, फिर से प्रयास करिए। आज के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।